आज जिते देश पार्चे एद उल जुहादा तो हार पुरी शर्दा आते उतने शान आल मनाया जा रहा है ओथे एहमदिया मुस्लिम पाइचारे दे हैड कोवार्टर कादिया विखे भी पाइचारा वल्लो एद दी नमाज अदा किती गई अक्सा मस्जिद विखे मुहमद मुझफर खान ने एद दी नमाज अदा करवाई नमाज अदा करण उपरंद एद खुतबा दिन दिया ओना इस एद दी एहमियत दे चानना पाउंद आख्या की हर एक मुसल्मान दा फर्ज बंदा है की ओ गरीबा आते पुख्या दी मदद कर अधे अपनी कमाई दा इक हिसा लोडवंद लोका ले रखे इस मौके ओना केहा कि अगर सुख खते खुशिया चाहे दिया हांता सानु पर मातमा दे दसे होई रात चलना पवेगा इद दी नमाज अदा करण लेई वाक वाक इलाक्या तो वी पाई चारे दे लोक का दिया प मुखतलिफ धर्माव और मजाहिब का गुल्दसा है हर मजब के मानने वाले अपने अपने तहवार अपने अपने तरीक के मताबक मनाते हैं इसलाम में बड़ी दो इदे हैं दो तहवार हैं जो एक रमदान के रोजों के बाद आती है और ये एक बड़ी इद कहलाती है जो ह खुदा ताला के एक नबी और आउतार थे, उन्होंने खुदा के हुकम से अपनी बीवी को और छोटे बच्चे को, दूप पीते बच्चे को, मक्का की वादी में जहां अना दाना अना पानी कुछ नहीं था, यहां पर छोड़ दिया, मगर खुदा ने वादा दिया था, कि यहां खुदा की अबादत का घर बनेगा और दुन्या भर से यहां पर लोग अबादत के लिए आएंगे, चुनांचे देख लें, कि वो उनकी खुर्बानियों का फ्ल, ऐसा अल्ला ताला ने दिया, और ऐसा अल्ला ने अपने वादे को पुरा किया, कि आज जो है, इस साल 20 लाक के खरीब जो हाजी दुनिया भर से वहां पर पहुंचे वे हैं, और तवाफ कर रहे हैं, और खुर्बानिया दे रहे हैं, भैड़ बगरी जो खुर्बान किये जाते हैं, उनका गोश्ट तक्सीम किया जाता है, उसका फलस्फा, उसकी लाज़ किए है, कि जिस طرح हम भैड़ बगरी को गिरा कर उसके गले पर छूरी फिड़ते हैं, इस तरह ये खुर्बानी का खुन और गोश्ट खुदा को नहीं पहुंचता बलके उसके पीछे जो भावना है जो जजबात है और जो नियत है वो खुदा को पहुंचती है कि वो ये है कि जिस तरह बेट बकड़ी को हम गिरा लेते हैं और छुरू पहुरते हैं इसी तरह हम अपने रब के अपने खुदा के आगे लीन हो जाएं और खुदा की मर्जी के मताबिक जिन्दगी गुदारें खुदा की भक्ती करें, मानवता की खिदमत करें यही जो है धर्म के और इसलाम का और हर मख़ब का यही दो बड़े मकसद हैं कि खुदा की भक्ती करें खुदा के जो गुन है, खुदा के जो साफ है वो अपने अंदर पैदा करने की कोशिश करें और इन्सानियत के खिदमत करें यही पैगाम है इद्दु दुहा का जो मैं तमाम भारत वासियों को और पंजाब के लोगों को इद मुबारक के पैगाम के साथ देना चाहता है